हर्यों नमो नारायना भक्तों श्री तुलसी दास्टी राम चरित मानस में भग्वान श्री हरी विश्नु द्वारा अपने भक्तों को दिये आश्वाशन के विशे में यह कह गए है कि जब जब होई धर्म की हानी बारही असुर अधम अभिमानी तब तब धर प्रभु विविद सरीरा भरही दयानि दी सज्जन पीरा अर्थार जब जब धरा पर पापों का बोज पड़ेगा तो मैं भिन भिन अवतार धर कर धरती पर आता रहूँगा और पाप ताप संतापों से सब कर रक्षन करता रहूँगा और श्री हरी ने अलग अलग युगों में अवतार धर कर अपने इस बादे को सैदेव निभाया है वक्तों तो आईए आज उनी श्री हरी भगवान के दस अवतानों की ये पावन गाथा आपको सुनाने जा रहा हूँ तो बोलिए भगवान श्री हरी विश्नु नारायन की विश्नु अबतारों की गाथा पावन बड़ी महान है इन अबतारों का वर नन तो करते वेद पुरान है करते वेद पुरान है विष्णू अवतारों की गाथा आईए भक्तों भगवान श्री हरी विष्णू के पहले मत्स्य अवतार की कथा सुनाता हूं भक्त जनों भगवान श्री हरी जग पालन हारी है अतह ब्रह्मान की रक्षा है तू वेदों को बचाने है तू दैत्य है ग्रीव का अंत करने है तू भगवान श्री हरी ने अपना पहला मत्स्य अवतार धारन किया साथ ही साथ वेवस्वत्मनू सप्त रिचीगण और सारे जीव जन्तों को प्रथम प्रले के प्रलाप से बचाने है तू श्री हरी ने मत्स अवतार धारन किया तो बोलिए मत्स अवतार की भक्त जन्तों श्री हरी ने अपना धूजा अवतार कूर्म अधात कच्छुए का धारन किया सागर मंधन के समें धैत्य और दानव मंदराचल परवत को मत्नी और वासुकी नाग को नेती बना कर मंधन को तयार थे तब श्री हरी ने पूर्म रूप धरकर मंदराचल परवत को अपनी पीट पर धारण किया और सागर मंतन सम्पून करवाया तो बोलिए पूर्म अवतार की पृत्वी को प्रलै से बचाने मस्य अवतार को धार लिया रिशी मनू और सफ्त रिशी गण वेदों का अधार किया दूजा रूप फिर कूर्म का धारा पीट पे गिरी उठाया था सागर मंथन के कारज को फिर सम्पून कराया था दोनों अवतारों के चर्णों हाँ दोनों अवतारों के चर्णों करते हम पर नाम है इन अवतारों का वर्णन तो करते वेद पुरान है करते बेद पुरान विष्णू अबतारों की गाथा आवन बड़ी महान है इन अबतारों का वर्णन तो करते बेद पुरान है करते बेद पुरान है विष्णू अबतारों की गाथा भक्त जनो एक बार दैत्य हिर न्याक्ष के आतंक से सारी स्रिष्टी काप रही थी वो इतना शक्ती शाली हो गया था कि धर्ती माता को बंदी बना कर समुद्र के नीचे ले गया तब सभी देवी देवता श्री हरी विष्णू की शरण में आये और उनकी प्राठना पर श्री हरी ने वरा अवतार धरन किया उसी अवतार में प्रभू ने दैत्य हिर न्याक्ष का अंत किया और धर्ती मातो अपने दातों के मध्य फसाकर बचाकर ले आये तो बोलिए वरा अवतार की अपने चोथे नर्सिंग अवतार में भगवान विष्णू ने दैत्य हिरन्याकष का अंत किया और अपने परमभक्त प्रहलात के प्राणों की रक्षा की हिरन्याकष्चप को बरदान प्राप्त था न तो वो जल में मरेगा न थल में न प्रित्वी न आकाश न मनुष्य न जानवर न अस्त्र न शस्त्र से तो ऐसे में भगवान श्री हरी ने आधा नर और आधा सिंग बनकर नरसिंग अवतार लिया और अपने नाकुनों से दैत्य का सीना चीर कर उसका अंत किया तो बोलिए नरसिंग अवतार की वरा रूप धर के विश्णों ने हिरन्याक्ष को मारा था कृत्वी को दाकों में फसा कर भवसागर से उतारा था नर सिंग बनकर भक्त प्रलाद के प्राण भिया अपने राखे थे आधा नर और आधा सिंग बन देत्य राजि को मारे थे देबों ने दो हाथ उठा कर आदेवों ने दो हाथ उठा कर किया तेरा दुनगान है इन अबतारों का वर्णन तो करते वेद पुरान है विष्णू अबतारों की दाधा आवन बड़ी महान है इन अबतारों का वर्णन तो करते वेद पुरान है करते देद पुरान है विश्णू अवतारों की गाता भक्तों अपने पाँचमें अवतार में श्री हरी ने वामन रूप भरा यह भगवान का पहला मनुझ अवतार था दैतिराज बली अत्यंत शक्ति शाली था परन्त बहुत दानवीर भी था श्री हरी वामन रूप भरकर उसके घर भिक्षा मांगने आए और तीन पग भूमी दान में मांगी दैतिराज ने तीन पग देने की हामी भर दी तो श्री हरी ने अपनी देह बढ़ा कर दो ही पगों में सारी स्रिष्टी नाप दी तीसरा पग धर ने हे तू दैतिराज ने अपना शीष सन्मुक किया श्री हरी ने उसके शीष पर पैर रख कर उसे पाताल भेश कर उसे भवसागर से बार कर दिया तो बोलिये वरा अवतार की भक्त जनो श्री हरी ने छटा अवतार परशुराम रूप में धरन किया ब्रामन होकर दी उन्होंने प्रित्वी की रक्षा हे तू अस्त्र शस्त्र धरन किया और भगवान शिव का तब करके उन्होंने अमोग फरसा प्राप्त किया इसी अमोग फरसे से उन्होंने सहस्त्र भावु के सारी भुजाएं काट कर अपने परिवार की हत्या का बदला दिया और इस प्रित्वी से पापियों का नाश किया तो बोलिये परशुराम अवतार की वामन रूप धार विश्नुजी बली के सनमुक आये थे उसके शीश पे पाऊं धरा और लोक पताल पठाये थे परशुराम बन अस्त शस्त को अपने हाथ उठाया था प्रित्वी से पापी और पापों दोनों को ही मिटाया था श्री हरी के अवतार ये सारे हाँ श्री हरी के अवतार ये सारे करते तो कल्यान है इन अवतारों का वर्णन तो करते वेद पुरान है करते वेद पुरान है विष्णू अबतारों की गाथा आवन बड़ी महान है इन अबतारों का वर्णन तो करते देद पुरान है करते देद पुरान है विष्णू अबतारों की गाथा अपना सप्तम अवतार श्री हरी ने मर्यादा पुरुशोत्तम भगवान श्री राम के रूप में धारन किया। जब पापी रावन के आतंक से धर्ती मा धर्रा रही थी, तब अयोध्या के महराजा दश्रत के यहां श्री राम रूप में श्री हरी ने अवतार लिया। और विभिन लीलाएं करते करते रावन का अंतकर प्रित्वी को पापों से मुक्त किया तो बोलिए भगवान श्री राम चंदरजी महराज की अपना आठवा अवतार भगवान श्री हरी विश्नु ने सोलह कला संपून श्री कृष्ण के रूप में धारा और इस अवतार में पापी कंस का अंतकर के धरती को पापों से मुक्त किया कालांतर में वे महा भारत के महा नायक बने और इस संसार को सत्य की राह दिखाते हुए गीता के उपदेश दिये तो बोलिए भगवान श्री कृष्ण जी महराज की जे राम रूप को धार हरी ने रावन का संघार किया अंतकिया पापी का भगवन श्रिस्ची का ओधार किया सोला कला संपून कृष्ण का आठवा अवतार लिया पापी कंस का अंतकिया और धरती का सब भार हरा गीता का उपदेश सुनाया इन अबतारों का वर्णन तो करते वेद पुरान है करते वेद पुरान है विष्णू अवतारों के गाथा भगवान श्री हरी ने अपने नवम अवतार में महात्मा बुद्ध का रूप धरन किया वो अपने सभी पिछले अवतारों से बिलकुल भिन्न थे उद्ध अवतार में श्री हरी ने श्रिस्टी को शांती और अहिंसा का पाठ पड़ाया तो बोलिए भगवान बुद्ध की और भक्त जनों अब इस घंधोर कल्युक से पापों तापों और संतापों को मिटाने के लिए प्राणियों का उद्धार करने के लिए पापियों का अंत करने के लिए भगवान श्री हरी विष्णू कल की रूप में शीग्र ही अवतार धारन करेंगे वेद पुराण कहते हैं भगवान का ये अवतार एक बार अस्त शस्त्र फिर से धारन करेगा और नीले घोडे पर अवतरित होकर इस कल्यू के पाप ताप संतापों का समूल विनाश करेगा तो बोलिये कल की भगवान गी बुद्ध रूप में आए विष्णू चांती का संदेश दिया सत्य अहिंसा परमधर्म है भुद्ध न ये उपदेश दिया कल यूब के संताप मिटाने कल की रूप में आओगे भक्त जनों को भवसागर से पार लगाने आओगे दश अवतारों की गाथाएं दश अवतारों की गाथाएं चंदन कर गुणगान है इन अवतारों का वर्णन तो करते वेद पुरान है विष्णू अवतारों की गाथा आवन बड़ी महान है इन अवतारों का वर्णन तो करते वेद पुरान है विष्णू अवतारों की गाथा